नमस्कार दोस्तों, thedynamic Education में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैथ सीरीज का ये सेशन है, इसमें हम आज डिस्कस करेंगे Polynomial के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। सो ये को ये सेशन सिर्फ क्वेश्चंस पे डिस्कस है और मैं इस बार नंबर ऑफ क्वेश्चंस कराने पे ध्यान नहीं दिया हूँ। मैं इस बार सारे जो वैरायटी के क्वेश्चंस हैं rd sharma में, मैं उससे एक एक दो दो क्वेश्चन लिया हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि इस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे डील किया जाता है, कैसे सॉल्व किया जाता है। ओके, सो पचास क्वेश्चन सॉल्व कराऊँ और मैं एक ही टाइप का कराऊँ, तीन तीन चार चार क्वेश्चन, तो उससे मतलब नहीं निकल पाएगा। मतलब ज़्यादा इससे होगा कि मैं एक टाइप का क्वेश्चन मैं दो कराऊँ और बाकी दस आपके लिए छोड़ दूँ। ओके, फिर उसके बाद यदि कोई क्वेश्चन में आप अटक जाते हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, मैं उसका सॉल्यूशन ज़रूर कराऊंगा, बट आप प्रैक्टिस तो करो। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो है इस टाइप के फर्स्ट जो वैरायटी बनता है वो वैरायटी यही बनता है, find the zeros of each of the following quadratic polynomials and verify the relations between the zeros and their coefficient. Okay, मतलब आपको जीरोज निकालना है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स के एंड uh, उसके बाद आपको um, ये वेरीफाई कराना है इसको कोएफिशिएंट को, समझे। तो चलिए इसका मैं इसका कर देता हूँ, आप इसका कर लोगे तो दोनों को करके देखते हैं एक बार। देखो अब आपको ये Polynomial यहाँ पे है root three x square plus ten x plus root seven, तो आपको फाइंड आउट करना क्या बोला है, फाइंड द जीरोज। अब जीरोज फाइंड आउट करने के लिए इसका मतलब ये इसका मैंने बता रखा है कि ये जीरो होना चाहिए, ये डेट मीन्स ये कुछ नहीं, ये क्या रहा होगा, ये वाई होगा ना, ये वाई तो होगा, तो ये जीरो होगा। और ये जीरो होने का मतलब ऐसे हम लिख सकते हैं इसको root three x square plus का टेन एक्स प्लस का seven root three equal to zero लिखेगा ना इसे। उसके बाद ही तो जी एक्स की वैल्यू निकालेंगे। अब इसमें से अब आप मैंने क्या बता रखा है आपको, अब आपको मैंने बता रखा है इसको ब्रेक करने का, फैक्टराइज मेथड से आप इसको ब्रेक कर सकते हो। तो आप इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू को क्या करते हो, मल्टीपल करते हो। तो जब इसकी इसकी वैल्यू को मल्टीपल करेंगे तो ये कितना आएगा, इक्कीस आएगा, क्योंकि रूट थ्री और रूट थ्री तो तीन हो जाएगा और सात को मल्टीपल करेंगे तो इक्कीस आएगा। इक्कीस को इस तरह से ब्रेक करो कि टेन आ जाए। तो बताओ किस तरह से ब्रेक करें, सात इंटू तीन, सेवन गुने सेवन गुना तीन, सात और तीन को मल्टीपल करने से इक्कीस आता है और दोनों प्राइम है, इसलिए हमने देखा कि जब इनको ऐड करेंगे, जब इन दोनों को ऑड नंबर को ऐड करेंगे तो हमें इवन मिलेगा। तो हमने इसको इस तरह से ब्रेक कर लिया और root three x square plus का प्लस का क्या थ्री Three x plus seven x plus seven root three equal to zero. अब आपको यहाँ से कुछ कॉमन दिख रहा है, कॉमन क्या दिख रहा है बताओ। यहाँ से आपको रूट थ्री कॉमन ले लो, रूट थ्री एक्स कॉमन ले लो। रूट थ्री एक्स जब कॉमन लेंगे हम तो ये हो जाएगा एक्स, और हमने पिछले क्लास में भी बताया है ऐसा क्वेश्चन कि जब यहाँ से थ्री से रूट थ्री कॉमन लेते हैं तो यहाँ रूट थ्री बच जाता है, क्योंकि जब अगेन रूट थ्री से मल्टीपल करोगे तो ये क्या हो जाएगा, थ्री बन जाएगा। सो ये तो हो गया। और इसमें से कॉमन क्या आएगा, सेवन, सेवन को x plus root three equal to zero, तो यहाँ से आ गया root three x plus seven और x plus root three equal to zero. Okay, तो यहाँ से x के आपके दो जीरोज आ जाएंगे, इसको वैल्यू बोलो या जीरोज बोलो, बात बराबर है। एक तो आएंगे माइनस का रूट थ्री और एक आएगा x की value minus seven upon root three, यही होगा, दो जीरोज ये हमारा आ गया। अब आपको वेरीफ-, वेरिफिकेशन के लिए बोला है, तो वेरिफिकेशन नहीं कर सकते क्या? सम ऑफ जीरोज का फॉर्मूला क्या होता है बता दो आप। सम ऑफ जीरोज का क्वाड्रेटिक में फॉर्मूला क्या होता है, sum of zeros alpha plus beta, alpha plus beta का वैल्यू क्या होता है, minus b upon a, minus b upon a होता है। और माइनस बी अपॉन ए का मतलब बी आपका कितना है यहाँ पे, बी आपका है आ, बताओ सम ऑफ जीरोज मतलब टेन। पहले तो आप इस, इस इसकी ये हमारा अल्फा मान लेते हैं, इसका बीटा मान लेते हैं, ये दो रूट है हमारा। अब इन दोनों को जब ऐड करोगे तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो माइनस का रूट थ्री और माइनस का रूट थ्री और माइनस का सेवन अपॉन रूट थ्री, ठीक है। तो जब ये करेंगे तो ये देखो रूट थ्री नीचे आ जाएगा, और जब इससे मल्टीपल एलसीएम लेना तो ये हो जाएगा, ऊपर आ जाएगा माइनस का दस हो जाएगा, ये माइनस का टेन होता है, minus ten upon root three इस तरफ आया, और बी माइनस बी की जगह कितना है माइनस टेन, सॉरी बी की जगह कितना है टेन, और माइनस के साथ आ जाएगा, और ए की जगह कितना है रूट थ्री। तो देखो बराबर हो गया ना दोनों तरफ। तो इस तरह से आप प्रोडक्ट का भी चेक कर सकते हो, उसमें भी कोई नो प्रॉब्लम, ठीक है। चेक कर लेना प्रोडक्ट का, जैसे मैं अल्फा इंटू बीटा का क्या होता है सी अपॉन ए, सी कितना है यहाँ पे seven upon root three, a कितना है यहाँ पे रूट थ्री, तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो जाएगा तो सेवन आना चाहिए, और इनका इनका दोनों का मल्टीपल भी करो तो क्या आएगा, माइनस से माइनस मल्टीपल प्लस हो जाएगा, और root three root three cancel तो सेवन आ जाएगा, तो that means ये भी वेरीफाई हो गया। तो आप वेरिफिकेशन कर सकते हो। इसी तरह से आप इस क्वेश्चन का भी सॉल्यूशन कर सकते हो, बताओ कर लोगे या करा दूं? ये भी इजी है, कुछ नहीं है। इसका जीरो निकालना है ना तो एक्स स्क्वायर माइनस का इसको एक ब्रैकेट खोल दो तो माइनस थ्री एक्स प्लस का x plus root three equal to zero, ठीक है। अब आपको यहाँ से क्या दिख रहा है, यहाँ से साफ साफ इसमें तो हमें ब्रेक भी नहीं करना पड़ेगा, इसमें हमें दिख रहा है कि एक्स यहाँ से कॉमन लेते हैं तो हमें क्या मिलेगा बताओ। यहाँ तो आएगा एक्स माइनस का रूट थ्री आएगा, एक्स माइनस का जब इसको ब्रेक करेंगे तो यहाँ माइनस आना चाहिए था, सॉरी, सॉरी यहाँ नहीं, ये ये यहाँ हमने ब्रैकेट ओपन किया था ना, तो ये ब्रैकेट ओपन किया तो ये भी तो माइनस होगा ना, प्लस कैसे रहेगा, बोलते क्यों नहीं हो, बोल दो। अरे बोलोगे कैसे, मैं तो यहाँ हूँ। चलो x यहाँ से कॉमन ले लिया तो x माइनस रूट थ्री, ठीक है, और माइनस वन कॉमन लिया तो यहाँ से हो जाएगा x माइनस का रूट थ्री, यहाँ से जीरो आ जाएगा, x की दो वैल्यू आएगी, एक वन आएगा और एक x की वैल्यू रूट थ्री आएगा, और इसको वेरीफाई कर करा लेना। समझ में आया, वेरीफाई करा। ये इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। इस टाइप पे अब फर्स्ट टाइप पे आपको rd sharma में पंद्रह बीस क्वेश्चन मिल जाएंगे। आप प्रैक्टिस करो, कभी भी क्वेश्चन से परेशान मत हो यार इतना क्वेश्चन कौन करेगा, आप प्रैक्टिस करो ना, प्रैक्टिस करो तभी तो आपके पकड़ आएगा ना। देखते के साथ क्वेश्चन को आप कैसे स्ट्राइक करोगे, ऐसे तो स्ट्राइक करोगे, अदरवाइज तो फिर एक ही क्वेश्चन में दिमाग लगाते रहो इसको कैसे ब्रेक करूं, इसको ऐसे कैसे ब्रेक करूं। तो इस टाइप के आपको क्वेश्चंस आपको rd sharma मिल जाएंगे, आप क्वेश्चन करना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फाइंड द क्वाड्रेटिक Polynomial. इस टाइप के भी क्वेश्चन आते हैं, मैंने एक एक करे पहले करा रखा है, लेकिन यहाँ और ले लेते हैं कि आपको सम ऑफ जीरो दे रखा है, मतलब अल्फा प्लस बीटा आपको दे रखा है, ठीक है, this one, and alpha into beta beta दे रखा है दिस वन, और आपको बोल रहा है कि आ, आप इसे क्वाड्रेटिक Polynomial बताओ क्या होगा क्वाड्रेटिक। तो मैंने कल बताया था ना आपको कि क्या होता है फॉर्मूला लिखने का, कि एक्स स्क्वायर माइनस का alpha plus beta, alpha plus beta into x plus alpha into beta, यही होता है। अब आप इसमें पुट कर दो, अब आप इसमें पुट कर दो तो वो आप इसमें पुट करोगे तो कितना आएगा आपको बताओ, x square, x square minus alpha plus beta कितना है, माइनस का एट थ्री, तो ये प्लस बना देगा, तो एट अपॉन थ्री और एक्स और प्लस का four upon three, four upon three. समझ में आया? तो यहाँ से अब आपको फैक्टराइजेशन जीरोज भी निकालना है बाय द फैक्टराइजेशन मेथड। तो बाय द फैक्टराइजेशन मेथड से जीरो नहीं निकाल सकते आप, बताओ कैसे निकालोगे। तो ये तो हमारा हो गया फंक्शन, ये हमारा हो गया क्वाड्रेटिक फंक्शन। अब आप इसमें कंप्लीट क्या करो, तीन से मल्टीपल कर दो, तीन से मल्टीपल कर देंगे तो क्या हो जाएगा, जब हम इसको जीरो से, जब इसके जीरो निकालेंगे तो इसको इक्वल टू जीरो पुट करेंगे, और जब जीरो पुट करेंगे तो दोनों तरफ क्या करेंगे, तीन से मल्टीपल कर देंगे, इधर तो जीरो ही रहेगा, इधर तीन से हो जाएगा, तो ये तो हो जाएगा कितना, इक्वेशन ये बन जाएगा three x square plus eight x plus four equal to zero, यही हो जाएगा, ठीक है। सो देखो three x square plus eight x, इसको आप फैक्टराइज कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। आप कैसे फैक्टराइज करोगे, देखो चार तिया बारह, बारह आएगा इसका मल्टीपल, और यहाँ प्लस है, इसका मतलब ये प्लस के थ्रू आएगा, तो बारह को इस प्रकार तोड़ना है कि ये चार आ जाए। तो हमें पता है कि four into three, prime number में ज़्यादातर कोशिश करना, लेकिन यहाँ देखो फोर इंटू थ्री में नहीं होगा क्योंकि सात आएगा, तो हम अब कौन सा करें, तो six into two, six into two, तो सिक्स इंटू टू हो जाएगा एट, तो इसे फैक्टराइज कर लेना, फैक्टराइज करके हम इसकी जीरोज भी निकाल सकते हैं। तो इस टाइप के भी क्वेश्चन आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। जैसे मैं बोलूँ आपको इक्कीस अपॉन एट है अल्फ़ा प्लस बीटा और फाइव अपॉन सिक्सटीन है दोनों का प्रोडक्ट, तो बताओ। तो इस टाइप के आपको क्वेश्चन वेराइटी आपको मिल जाएंगे। तो हम अब आगे नेक्स्ट वेराइटी पे चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वेराइटी अपना है this one, दिख रहा है आपको, देखो ये दिख रहा है ये वाला question first, this one. If alpha and beta are zero of the uh, quadratic polynomial fx equal to x square uh, minus 5x plus 4, find the this one, find this one. तो इस टाइप के आपको क्वेश्चन यदि आते हैं तो आप, आपको इक्वेशंस पता है, आपको क्वाड्रेटिक Polynomial पता है, तो आपको और अल्फा बीटा बोला है कि इसके दो जीरोज हैं, मतलब इसके सॉल्यूशन है, तो हम यहाँ से इसका वैल्यू पूछा है, तो अल्फा बीटा आप कैसे हम निकालेंगे बताइए। तो हम यहाँ से एक चीज़ लिख सकते हैं, इस इक्वेशंस को देखते हुए हमारे दिमाग में ये घंटी बज रहा है कि हम इससे हम अल्फा प्लस बीटा लिख सकते हैं। अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए, और माइनस बी कितना है यहाँ पे, माइनस तो ऑलरेडी यहाँ पे माइनस ऑलरेडी है, तो मतलब बी का वैल्यू माइनस फाइव है और माइनस यहाँ होता ही है, तो मतलब ये प्लस फाइव हो जाएगा, और ए यहाँ कितना है वन है, तो मतलब फाइव है। अल्फा प्लस बीटा कितना है फाइव, अल्फा प्लस बीटा कितना है फाइव। अब आपको आप अल्फा इंटू बीटा निकाल लो, क्योंकि अल्फा इंटू बीटा भी यहाँ पे, तो alpha into beta c upon a, और सी कितना है four, four upon four upon a one, तो फोर हो गया। ओके, अब यहाँ पे देखो इसको हम कैसे पुट करें, अल्फा इंटू बीटा यहाँ से हम फाइंड आउट नहीं कर सकते, लेकिन हमारे पास थोड़ा सा माइंड का कैलकुलेशन कर सकते हैं हम इसमें। माइंड का कैलकुलेशन करेंगे तो ये क्या हमें आएगा, जब इसको हम एलसीएम ले लेते हैं, जब हम आप इसका एलसीएम ले लेंगे तो ये क्या देगा, अल्फा इंटू बीटा हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, अल्फा से अल्फा ये कैंसिल होगा तो यहाँ बीटा आएगा, और ये बीटा से बीटा कैंसिल तो अल्फा आएगा, और माइनस का two into alpha into beta. अब यहाँ से वैल्यू पुट आउट कर दो, अल्फा प्लस बीटा कितना है, अल्फा प्लस बीटा फाइव है, अपॉन ये कितना है फोर है, और माइनस का टू इंटू फोर। अब इसका सॉल्यूशन कर लेना आप। ओके, तो इस टाइप के भी क्वेश्चन बनते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि if if one of if one of the zeros of the quadratic polynomial fx equal to 4x square minus kx minus 9 is negative of other, then find k। मतलब ये बोल रहा है ये क्वेश्चन कि अगर जो इस क्वाड्रेटिक Polynomial के एक जो जीरोज है वो एक दूसरे के निगेटिव है, कहने का मतलब यदि एक एक रूट एक Polynomial का रूट आया हमारा दो तो दूसरा माइनस दो, ये कहने का मतलब है। तो बोल रहा है कि आप के बताइए, के के क्या होगा। तो आप खुद सोचो कि क्या सोचोगे कि जब आपको इसमें इक्वेशंस दे रखा है और आपको पूछा है के का वैल्यू, मतलब ये के जो दिख रहा है ना आपको, ये इसका के का वैल्यू पूछा है। तो हम ये जानते हैं कि यहाँ से हम ये लिख सकते हैं कि आपके पास जो क्वाड्रेटिक Polynomial का है उसमें से कोई ए का वैल्यू कितना है फोर, बी का वैल्यू कितना है माइनस का एट के, माइनस का एट के, और सी कितना है, सी है माइनस का नाइन, सी है माइनस का नाइन। तो हम अब यहाँ से एक चीज़ कंफर्म है कि यदि रूट निगेटिव है और ईच अदर, मतलब यदि एक अल्फा है तो एक माइनस अल्फा है, एक माइनस अल्फा है, और जब माइनस अल्फा और अल्फा है तो जब इनका हम आ, सम करेंगे, रूट्स का सम करेंगे, जीरोज का सम करेंगे, तो क्या हो जाएगा, minus alpha minus alpha equal to b upon sum of the roots कितना होता है, बी अपॉन ए, माइनस का बी अपॉन ए, माइनस का बी अपॉन ए, तो अल्फा से अल्फा कैंसिल हो जाएगा। ये तो मैंने पहले एक केस करा करा चुके हैं क्वाड्रेटिक में, क्वाड्रेटिक वाले वीडियो में कराया मैंने। सो, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बी अपॉन ए, तो ये क्या होगा, बी के जगह पे minus eight k, minus eight k रखेंगे ए, तो ये तो जीरो हो गया, तो डेट मीन्स के का वैल्यू क्या हो गया, जीरो हो गया। तो इस टाइप के छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं। Okay, if sum of the zeros, if sum of the zeros of QP का मतलब quadratic polynomial F T, sum of zeros of the quadratic polynomial F T k t square, ये t square two t plus three k is equal to their product and then find the k. Then यदि सम ऑफ जीरोज, इनका जो जीरोज है ये इक्वल है इनके प्रोडक्ट के, their product, then find the k. तो इजी है ये क्वेश्चन, इजी है। सम ऑफ द प्रोडक्ट, तो देख लो सम क्या है, सम क्या होता है, alpha plus beta, alpha plus beta, alpha plus beta क्या होता है, b upon a, b upon a. और बी अपॉन ए कितना है यहाँ पे, माइनस का b upon a, sorry minus का बी अपॉन, तो यहाँ पे कितना माइनस का two upon k, two upon k. और अब प्रोडक्ट कितना है, अल्फा इंटू बीटा कितना है, अल्फा इंटू बीटा हो जाएगा सी अपॉन ए, मतलब थ्री अपॉन के। अब ये दोनों बोल रहा है sum of the zeros of the polynomial is equal to their product, तो देयर प्रोडक्ट मतलब ये दोनों बराबर हो जाए, समझ में, तो बराबर हो जाएंगे तो तो फिर यहाँ से हम वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। ओके, तो आप कर लेना, सॉरी यहाँ पे के आएगा, सॉरी ये थ्री थ्री के है ना पूरा, तो के से कैंसिल हो जाएगा, तो के इक्वल टू कितना आ गया, के, ये दोनों बराबर हो जाएगा, तो के का वैल्यू कितना हो जाएगा, three upon three upon minus three upon two, sorry two upon three, two upon three आएगा, क्योंकि minus two upon k equal to three होगा ना, तो k equal to two upon three. So देखो ये हो गया क्वेश्चन। अब हम नेक्स्ट वैरायटी पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Okay, ये दिख रहा है आपको, alpha and if alpha and beta are the zeros of the quadratic polynomial f t, t square minus four t plus three, then find alpha की पावर फोर, बीटा की पावर क्यू एंड अल्फा की पावर क्यू एंड बीटा, बीटा की पावर क्यू। अब देखो पावर फोर है तो इतना तो फिक्स बात है कि यार पावर फोर है तो इतनी तो हम कैलकुलेशन करेंगे नहीं कि अल्फा का वैल्यू यहाँ पावर फोर में इसको में, तो यहाँ कहीं ना कहीं कुछ तो एक मेथड हम सॉल्यूशन लगाएंगे जिससे कि हमारा काम ईजी हो जाए। तो पहले तो आप इसमें से अल्फा प्लस बीटा निका-, लिखो, यदि अल्फा बीटा जीरो है तो अल्फा प्लस बीटा क्या लिखोगे, sum of the zero minus b upon a. तो यहाँ से आप क्या लिखोगे, माइनस बी मतलब माइनस फोर है तो ऑलरेडी माइनस फोर है तो ये फोर हो जाएगा, और ए का मतलब वन है यहाँ पे, तो ये alpha plus beta, alpha into beta कितना हो जाएगा, alpha plus beta, alpha plus beta four आ गया, अल्फा इंटू बीटा कितना है, अल्फा इंटू बीटा हो जाएगा सी अपॉन ए, तो मतलब थ्री अपॉन वन, तो मतलब थ्री। अब यहाँ से हम देखेंगे कि अल्फा के पावर फोर है, बीटा की पावर क्यू है, और अल्फा की पावर क्यूब है, बीटा की पावर फोर है, तो यहाँ से हम क्या करें, यहाँ से हम क्या करते हैं कि अल्फा क्यूब, अल्फा क्यूब और बीटा क्यूब कॉमन ले लो, alpha cube and beta cube common ले लें। तो यहाँ से अल्फा क्यूब कॉमन लेंगे तो यहाँ पे एक अल्फा बच जाएगा, ठीक है, और बीटा क्यूब तो कॉमन ही आ गया, यहाँ पे क्या बच जाएगा, एक बीटा बच जाएगा, समझ में आया। तो और हम इसको हम कैसे लिख सकते हैं, ये क्यूब ये पावर सेम हो गया, अब पावर सेम हो गया तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं अल्फा इंटू बीटा के पावर क्यूब और अल्फा प्लस बीटा। तो यहाँ पे हम वैल्यू पुट आउट कर देते हैं, अल्फा इंटू बीटा थ्री है, थ्री का cube into alpha plus beta four, ठीक है, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी सेवन में चार से मल्टीप्लाई करते कितना होता है, सत्ताईस चौक एक सौ आठ, अठोत्तर से, ठीक है। अब है verify that number given cubic polynomial below are the their zeros and also verify the relations between the zero and coefficient. मतलब इस टाइप का एक क्वेश्चंस बनता है कि आपको क्यूबिक इक्वेशंस दिया गया है और आप इसे क्यूबिक पॉलिनोमियल दिया गया है और इसके आप जीरोज को वेरीफाई करें और इसके relations between the zeros and coefficient को भी वेरीफाई करें। तो कीजिए वेरीफाई। तो ये तो सबसे इजी क्वेश्चन होता है। इसके सबसे इजी क्वेश्चन है कि क्या आपको जीरोज दिया है वो हाफ वन एंड माइनस टू, तो इनका इसमें वैल्यू पुट करके देखो, यदि जीरोज हो जाते हैं that means ये जो जीरो हमें दिया गया है ये इसको वेरीफाई कर रहा है। समझ में आया? तो चलिए करके देख लेते हैं क्वेश्चन। पहले आप तो इसके कोफिशिएंट का वैल्यू लिख दें आप, a equal to two, b equal to, b equal to कितना है one, b equal to one and c equal to minus का फाइव और डी इक्वल टू टू। जैसा कि मैंने बताया था क्वाड्रेटिक इक्वेशंस कोई क्यूबिक इक्वेशंस में क्या होते हैं, चार को फिर कोई ये पावर थ्री से स्टार्ट होता है, तो ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये सी और ये डी हो गया। अब आपको इसका वैल्यू पुट आउट कर देना है इसमें। आप पहले मैं हाफ का वैल्यू पुट आउट करता हूँ, फंक्शन ऑफ हाफ, तो ये कितना हो जाएगा two into one upon two का क्यूब प्लस वन अपॉन टू का square minus five into half plus two.
जब इसका करोगे तो देखो ये वन का क्यूब तो वन हो जाएगा और ये टू का क्यूब एट हो जाएगा, इससे कैंसिल हो जाएगा तो ये नीचे आएगा वन अपॉन फोर, ठीक है। और ये भी आ जाएगा कितना, प्लस का वन अपॉन फोर, और ये कितना आ जाएगा माइनस का five upon five upon two और प्लस का टू। अब ये ये कितना हो जाएगा, ये इसका मैं यदि एलसीएम लोगे तो ये एलसीएम लोगे तो कितना हो जाएगा, ये चार आ जाएगा एलसीएम, तो वन प्लस वन माइनस का टेन प्लस प्लस ये यहाँ कुछ नहीं तो ये चार, तो पाँच चौक बीस, ठीक, तो जीरो आ रहा है क्या, जीरो तो नहीं आ रहा, फिर कहाँ गड़बड़ हुआ आपने, आपने कहाँ गड़बड़ किया देखो, हाँ यहाँ गड़बड़ किया ना अपन, ये चार है ये टू है तो इसको पाँच से मल्टीपल कैसे कर दिया, आठ होगा ना, ये आठ एट, ठीक है। अब ये देखो प्लस दो और ये प्लस दो और ये एट टेन हो जाएगा, टेन से टेन कैंसिल मतलब जीरो, that means ये क्या है, ये इसका रूट है, इसका जीरोज है। इसी तरह से आप वन को पुट करके देखना, वन पुट करेंगे तो देख लेते हैं, वन का करेंगे तो ये टू हो जाएगा, ठीक है, और ये भी क्या हो जाएगा, ये प्लस का वन हो जाएगा, ये माइनस का फाइव हो जाएगा और ये प्लस का टू हो जाएगा, that means ये फाइव ये जीरो हो रहा है, मतलब वन भी रूट है, ये वेरीफाई हो गया। जब माइनस टू पुट करना तो देख लेते हैं माइनस टू पे कितना आ रहा है, तो टू और माइनस का क्यूब तो ये तो माइनस ही देगा क्योंकि ऑड नंबर है, पावर ऑड है, तो माइनस और टू का क्यूब एट और फिर एक्स का स्क्वायर होगा तो ये प्लस दे देगा, तो प्लस फोर माइनस माइनस फिर ये प्लस हो जाएगा, ये टेन हो जाएगा और प्लस का टू, तो ये सिक्सटीन माइनस का सिक्सटीन प्लस का फोर और ये कितना हो जाएगा, ये भी तो सिक्सटीन हो गया, तो ये भी सिक्सटीन प्लस का सिक्सटीन मतलब जीरो, मतलब मतलब ये है कि तीनों रूट है इसके, वेरीफाई हो गया। अब आपको क्या बोला है, verify the relations between the zeros and coefficient. अब ये जो जीरोज आया आपका ये और इसके कोफिशिएंट में वेरिफिकेशन कराओ, ठीक है। तो sum of zeros, sum of sum of zeros की बात करते हैं, तो सम ऑफ जीरोज क्या है अपना, सम ऑफ जीरो तो यही है हमारा हाफ वन एंड टू, तो हाफ प्लस वन माइनस का टू, ओके। और इसका फॉर्मूला क्या होता है सम ऑफ जीरोज का, क्यूबिक में भी यही होता है, minus b upon minus b upon a, minus b upon a. तो यहाँ पे आपके पास एक बी कितना है वन, तो माइनस वन और ए कितना है हाफ, तो इधर से हाफ, तो इधर से भी तो हाफ आएगा, कैसे, ये देखो ये आपका माइनस यहाँ से वन जाएगा तो ये माइनस वन और ये इसमें से हाफ में से फिर माइनस वन गया तो ये आ जाएगा माइनस हाफ, तो माइनस हाफ माइनस हाफ बराबर हो गया, मतलब ये वेरीफाई हो गया। तो इसी तरह से आप सम ऑफ द प्रोडक्ट जो हमने और फॉर्मूले पढ़ाया था कि alpha into beta plus beta into gamma, इसमें तीन है ना, अल्फा बीटा गामा, क्योंकि तीन रूट है तो तीन क्यूबिक इक्वेशन है तो तीन रूट होंगे, ठीक है। इसको भी आप वेरीफाई करा लेना, ओके। और alpha into beta into gamma का भी वेरीफाई कराना डी अपॉन ए से, ओके। सो आप इसको वेरीफाई कराना, और इस टाइप के क्वेश्चन और भी आपको RD sharma में बहुत सारे मिल जाएंगे, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते रहना हमेशा।
सो नेक्स्ट जो वेराइटी बनता है वो बनता है division of the polynomial, division of the polynomial, जो कि हमने लास्ट टॉपिक पढ़ा था पॉलिनोमियल में, डिवीजन ऑफ द पॉलिनोमियल। तो हम इस पे क्वेश्चंस करते हैं डिवीजन ऑफ द पॉलिनोमियल को। तो ये आपको दिख रहा है, ये क्वेश्चन, दो क्वेश्चन यहाँ पे, ये क्वेश्चन यहाँ पे इधर से है और ये क्वेश्चन एक अलग है, ठीक है। सो आपको एफ एक्स ये दे रखा है और जी एक्स ये दे रखा है, तो ऐसे तो मैं इसको आप कर सकते हो, लेकिन मैं एक और क्वेश्चन प्रैक्टिस करा देता हूँ, कुछ बच्चों को यदि कन्फ्यूजन होगा तो दूर हो जाएगा। मैं यहाँ पे इधर से यहाँ से स्टार्ट करता हूँ। ये हमारा क्या रहता है, ये हमारा डिवाइजर होता है, ये हमारा डिवाइजर होता है। तो ये है हमारा टू एक्स स्क्वायर प्लस का सेवन एक्स प्लस का वन और इक्वल टू ये ये डिविडेंड कितना है हमारा, टेन की पावर एक्स की पावर टेन इंटू एक्स की power four plus seventeen x की power cube minus sixty two x square plus का थर्टी एक्स माइनस का थ्री। अब ये तो इधर आ गया, अब अपन को यहाँ लिखना पड़ेगा, अपन को यहाँ लिखना पड़ेगा। तो इसमें हमने स्टेप क्या बताया था, स्टेप बाय स्टेप काम करोगे। स्टेप बताया था कि इसकी पहली वर्ड लेना, इसकी पहली टर्म्स लेना और इसका पहला टर्म्स, और इन दोनों को डिवाइड करना। जब डिवाइड करेंगे, बार बार करना नहीं, मैं यहाँ बता रहा हूँ बस। टेन एक्स की power four divide by two x की पावर स्क्वायर, दो से पाँच से गया और ये दो स्क्वायर कट जाएगा तो ये बन जाएगा फाइव एक्स स्क्वायर। मतलब यहाँ पे आपको फाइव एक्स स्क्वायर से मल्टीपल करना है। मैं यहाँ की जगह यहाँ लिख दे रहा हूँ, समझ लेना। तो जब इसमें मल्टीपल करोगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा टेन की पावर एक्स की पावर फोर प्लस प्लस देखो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, जब इसे मल्टीपल करेंगे तो स्क्वायर और सेवन को मल्टीपल करेंगे तो सात बजे पैंतीस, पैंतीस एक्स का क्यूब, थर्टी फाइव एक्स की क्यूब, ओके, और एक्स स्क्वायर तो प्लस का प्लस का फाइव एक्स स्क्वायर, ओके। सब इसको साइन चेंज करके कैंसिल, माइनस माइनस माइनस, ये कैंसिल आउट हो गया। ये कितना हो जाएगा सत्रह, सत्रह माइनस पैंतीस और प्लस सत्रह कितना होता है, माइनस का अट्ठारह, अट्ठारह एक्स क्यूब, और ये माइनस का सिक्सटी टू और फिर माइनस का कितना हो जाएगा सिक्सटी सेवन का एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स माइनस का थ्री, ठीक है। आपकी बार जब इसको डिवाइड करोगे यहाँ से पहले टर्म, तो आपके इस बार माइनस नाइन एक्स से लगाएंगे, माइनस नाइन एक्स से, तो जब माइनस नाइन एक्स से लगाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस का एटीन, माइनस का एटीन एक्स क्यूब माइनस का सिक्सटी थ्री सात नौ तीन तिरसठ, नौ सौ तिरसठ और एक्स स्क्वायर माइनस का नाइन एक्स। अब इसको कर, कर दो तो ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये कैंसिल, ये कितना हो जाएगा प्लस का तिरसठ माइनस का फोर एक्स स्क्वायर और ये कितना हो जाएगा तो तीस और नौ थर्टी नाइन एक्स माइनस का थ्री। अब की बार कितने बार हो जाएगा तो दो से चार, मतलब इस बार ये एक्स स्क्वायर से माइनस दो से जाएगा, ठीक है, माइनस का टू से, तो माइनस का टू लगा देते हैं तो यहाँ जाएगा माइनस का फोर एक्स स्क्वायर माइनस का चौदह एक्स और माइनस का टू, तो ये प्लस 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 ये कैंसल, ये कितना हो जाएगा प्लस का थर्टी नाइन, तो ये हो जाएगा तिरपन एक्स माइनस का वन, माइनस का वन। अब हम देखते हैं कि जो हमारा क्वेश्चन थी, हमारा डिवाइजर है वो रिमाइंडर के पावर से, मतलब रिमाइंडर की पावर छोटा हो गया है डिवाइजर के पावर से, इसलिए हम यहीं पे टर्मिनेट कर देते हैं, ठीक है। और यदि वेरीफाई करने बोलेगा तो आप इसमें dividend equal to divisor into quotient plus remainder लगा के इसको प्रूव कर देना, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको बनते हैं, आप इसका प्रैक्टिस करते रहो। जैसे एक क्वेश्चन और है, ये ये क्वेश्चन है कि T square minus three, T square minus three F T, मतलब ये जी टी है, ये एफ टी है, तो check G X is a factor of F T, मतलब आपको ये चेक करना है कि ये जो है ना ये इसका फैक्टर है। अब हमने पहले कल बता रखा है कि ये फैक्टर होने का मतलब ये है कि जब इससे हम डिवाइड इसमें करेंगे तो ये रिमाइंडर जीरो देगा। भैया किसी का फैक्टर होता है, जैसे मैं बोलूँ बताऊँ कि बताओ कि सात सात जो है इक्कीस का फैक्टर है, तो ज़रूर ये इक्कीस को कंप्लीट डिवाइड करता होगा, तभी तो ये फैक्टर बना होगा ना। तो इसका मतलब टी का क्यूब माइनस का थ्री से डिवाइड कर दो, टू की power T four plus three T cube minus two T square minus nine T minus twelve, ठीक है, इसको डिवाइड करना है। तो यदि ये जीरो आ जाता है दैट मीन्स ओके। तो देख लेते हैं, इसको भी कर करा देता हूँ मैं। तो इसको फिर से वही अगेन मैं बार बार डिवाइड नहीं करूँगा, आप खुद करना। मैं यहाँ से डायरेक्ट लिखता हूँ। देखो टी का क्यू है, इसको डिवाइड करोगे तो ये मतलब ये एक टी तीन टी कैंसिल हो जाएगा, टू टी से इस बार जाएगा, ये टू टी यहाँ लगाएंगे, यहाँ लिख देता हूँ मैं टू टी, जगह है अपने पास। तो जब ये टू टी से लगाएंगे, टू टी स्क्वायर से, सॉरी टू टी स्क्वायर से, ये सॉरी ये टी स्क्वायर है, मैंने क्यू गलत लिखा है यहाँ पे, तो फिर टू टी स्क्वायर आएगा, ठीक है। तो ये स्क्वायर है, ध्यान रखना। तो यहाँ से टू टी स्क्वायर होगा तो ये कितना हो जाएगा, टू टी की पावर फोर, और प्लस में प्लस का कितना आ जाएगा, प्लस का जीरो। देखो टी क्यू टी के साथ इसमें थ्री से मल्टीपल करेंगे तो ये स्क्वायर देगा, तो यहाँ तो जीरो लिख दो, और यहाँ पे माइनस का माइनस का सिक्स टी स्क्वायर, ठीक है। तो ये माइनस माइनस प्लस ये कैंसिल, ये आ जाएगा अगेन थ्री टी क्यूब, और ये कितना हो जाएगा प्लस का सिक्स माइनस, और ये प्लस का फोर टी स्क्वायर हो जाएगा, और इधर आए है माइनस टी माइनस का ट्वेल्व। अब कितने बार में जाएगा टी स्क्वायर टी क्यूब, और ये वो, तो इसके कितने बार जाएगा थ्री सॉरी थ्री टी में जाएगा, तो थ्री टी का क्यूब और माइनस का माइनस का नाइन नाइन टी, तो माइनस का नाइन टी यहाँ जीरो लिख दो, यहाँ तो प्लस का जीरो, ये आ जाएगा माइनस का नाइन टी, ओके।
तो इस बार क्या होगा, ये माइनस, ये माइनस, ये प्लस, ये जीरो, ये भी कैंसिल, आपका क्या बचा, सिर्फ फोर टी स्क्वायर बचा। और four t square minus twelve, अब फोर टी स्क्वायर मतलब ट्वेल्व बचा, तो इसका मतलब अब कितने बार में जाएगा ये, अब की बार जो जाएगा ना टी स्क्वायर से टी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, फोर जाएगा, तो इसका मतलब प्लस फोर से मल्टीपल कर दो। अब प्लस फोर का मतलब ये हो जाएगा फोर टी स्क्वायर और माइनस बारह, दैट मीन्स ये कैंसिल आउट, मतलब यहाँ साइन चेंज करोगे ना तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा जीरो। तो रिमाइंडर जीरो का मतलब दिस इज द, लिख देंगे हम t square minus three is the factor of the this one. Okay, so और भी क्वेश्चंस आपके वेराइटी ही इतना ही है, लेकिन नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप करोगे। आई मैं आप, आपसे आशा यही करता हूँ कि आप क्वेश्चंस का प्रैक्टिस जितना से जितना ज़्यादा करोगे आपके लिए बेहतर होगा, एग्जाम के लिए बेहतर होगा। सो चलिए इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ। Thank you for watching the dynamic education.